ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। साथियों, आज दर्शन करते हैं भगवान श्री कृष्ण के मंदिर के, जो चेन्नई की सबसे पुरानी संरचना है, भगवान Parthasarathy का मंदिर। यह मंदिर छठी शताब्दी का है और दक्षिण भारत का Vrindavan कहलाता है क्योंकि श्री कृष्ण से जुड़ा हुआ है। मंदिर भगवान विष्णु के 108 दिव्य देशम में से एक है। भगवान ने महाभारत के युद्ध में अर्जुन के सारथी के रूप में कार्य किया और Parthasarathy कहलाए। यह मंदिर Dravid शैली में बना है और पल्लव काल का है। इसे नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया। मंदिर का गोपुरम 40 मीटर ऊंचा है। इस मंदिर को बाद में चोल शासकों ने, पांड्य और विजयनगर शासकों ने भी आगे बढ़ाया। मंदिर में भगवान विष्णु के पांच रूप हैं: Yoga Narsimha, Shri Ram, Gajendra Varadaraja, Ranganatha और भगवान कृष्ण Parthasarathy के रूप में। मंदिर में पहले भगवान नरसिंह को भोग लगाया जाता है। गर्भगृह में भगवान की अद्भुत मूर्ति है जिसमें मूछें हैं। भगवान के हाथ में पांचजन्य शंख है, बायां हाथ वरद हस्त रूप में है। उनके साथ रुक्मिणी, भाई बलराम, बेटा प्रद्युम्न, पोता अनिरुद्ध और सात्यकी हैं। मंदिर में 8वीं शताब्दी के कई अभिलेख मिलते हैं जिनमें मंदिर को दान, गांव या बगीचे भेंट किए गए, उनका वर्णन है। Parthasarathy मंदिर में अंडाल, जो 12 अलवारों में से एक है, हनुमान जी, अन्य अलवार संतों की, रामानुज की मूर्तियां हैं। मंदिर की पुष्करणी में 5 तीर्थ हैं जो इंद्र, सोम, अग्नि, मीन और विष्णु के नाम से हैं।
यहाँ ऋषियों ने तपस्या की पुष्करणी के साथ बैठकर। मंदिर में Vaikhanas Aagam परंपरा से पूजा की जाती है। भगवान Parthasarathy और योग नरसिंह भगवान के प्रवेश द्वार और ध्वज स्तंभ अलग अलग हैं। मंदिर के मंडप और स्तंभों पर बारीक कारीगरी की गई है। मंदिर के एक बरामदे में स्वामी विवेकानंद का अपने शिष्य को लिखा अठारह सौ तिरानवे का पत्र है, जिसमें विवेकानंद उन्हें गरीबों और दलितों के प्रति जीवन समर्पित करने का संदेश दे रहे हैं। और भगवान Parthasarathy जित जो थिरुवल्लिकेनी के भगवान हैं, उनके मंदिर में जाके अंडरटेकिंग लेने को कह रहे हैं। Parthasarathy मंदिर में ब्रह्मोत्सव, पल्लव उत्सव, रामानुज उत्सव, वैकुंठ एकादशी, श्री वेदवल्ली थयार उत्सव, वसंतोत्सव, उदयवार उत्सव, कृष्ण जन्माष्टमी, नवरात्रि, दीपावली, रथ सप्तमी, रामनवमी धूमधाम से मनाए जाते हैं। और एक त्योहार नौका विहार का होता है, जिसमें भगवान की उत्सव मूर्तियों को सात दिन तक नौका विहार कराया जाता है। उत्सवों में भगवान के वाहनों में हाथी, गरुड़, घोड़े, हंस, हनुमान जी, मंदिर के रथ आदि में भगवान की उत्सव मूर्तियों को बिठाकर नगर में शोभा यात्रा निकाली जाती है। साथियों, भारत के कोने-कोने के मंदिरों के दिव्य दर्शन और उनके त्योहार कैसे मनाए जाते हैं, इस विषय में दिव्य जानकारी प्राप्त करने के लिए please like, share and subscribe this channel. ॐ नमो भगवते वासुदेवाय।